दोस्तों इंडियन बीजीमाई ने बहुती धूमदाम से वापसी कर लिये एंड फाइनली क्राफटन टीम मेंबर्स ने भी अनॉंस कर दिया है कि कब हम सभी के डिवाइस में बीजीमाई एप देखने को मिल जाएगा पाइनली दोस्तों यह जो डेट नीकलके आ रही हैं यह 100% ट्रू रहने वाली है और इसबर बीजीमाई सच में वापसी कर रहा है और शाथ में सपोर्ट के सिय ओऔर बीजीमाई स्च में वापसी कर रहा है और साथ में जो बीजीमाई के बड़े गेElisily के बात कर लिए और वो सब भी इस बार clearly final बोल रहे हैं कि इस बार BGMI सच में वापसी कर रहा है तो और मेरे भाईयों क्या आल चले सभी के चैनल को सब्सक्राइब तो कर लिया होगा और जिसने भी नहीं किया कर लो फिर सब्सक्राइब मैं तो कुछ और ही समझ रहा था और बेल ओला आइकन को अल पर कर देना ताकि सारे हमारे वीडियो स्क्राइब आप तक सबसे पहले पहुच जाए तो गाइस BGMI की रियल अन्बेंड डेट आ चुकी है BGMI के अन्बेंड डेट से लेकर के इसमें कौन-कौन से न्यूव फिचर्स एड़ अने वाले उन्हेंने सेडूल लगा दिया है तो मैं आज इस वीडियो में यह सभी चीज़े बताने वाला हूँ और सभी चीज़े डिसकस करने वाला हूँ तो सबसे पहले मैं आपको इसका न्यूव टीजर दिखा देता हूँ जो बीजे माई ने अपने ओफिचल पेज पे अपलोड कर दिया है एंड उसके बाद दोस्तों वीडियो को हम आगे डिसकस करेंगे और दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो जिसने अभी तक अपने भाई के चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्राइब कर लो यार तो जैसा कि आपने देखा दोस्तों ये था इसका पहला टीजर और अब मैं आपको इसका दूसरा टीजर दिखाता हूँ जो की बहुत ही ज्यादा एडवेंचरस है तो गाइस पहले हम बात कर लेते हैं हमारी पहली गूड न्यूस के बारे में तो स्काइ स्पोर्ट मैनेजमेंट ने यहाँ पे साफ लिखा हुआ है आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत जल स्काइ स्पोर्ट एक टूर्नामेंट और्गनाईज करना जा रहा है जिसके अंदर तीन टीमें बनाए जाएगी और इस टूर्नामेंट में दोस्तों जो टोटल 14 रैंकर्स होंगे उन बंदों को प्राइस पूल मिलना वाला है और जो बंदा सबसे ज़्यादा रैंक अप करेगा उस बंदे को 12 लैक का प्राइस पूल मिलना वाला है यानि कि दोस्तों यहाँ पे स्काइ स्पोर्ट ने एक बहुती बड़ा हिंट दे दिया है कि बीजे माई बहुत जल वापसी करना वाला है और जो दूसरी गूड निउज है दोस्तों बीजे माई के प्रो स्किम्स चाले वान वाल है जो कि अगले 10 से 15 दिनों में आप सभी को देखने को मिल जाएगा इसके साथ ही जो तिसरी गूड निउज है वो लेजेंडरी स्पोर्ट स्कुल्दी प्लेयादर सर के यहां से आई है इनोंने ट्वीट किया है बीजे माई समाचार फिर से आ रहे हैं और इस बार सच हो सकता है और इनका जो सेकेंड ट्वीट है उसमें इनोंने लिखा है कि कस्टम से क्लियर नहीं हुआ है अभी तक तो गाइस कुल्दी प्लेयादर सर बीजे माई से रिलेटर जब भी कोई अपडेट आती है सबसे पहले ट्वीट करके बताते हैं और इस बार भी इनोंने ट्वीट किया है कि बीजे माई समाचार फिर से आ सकते हैं यानि कि बीजे माई इस बार आइनमेन सच में हो सकता है और जब इन्होंने ट्वीट किया है तो बात में कुछ तो दम होगी तो दोस्तो कुछ दिन और वेट कर लेते हैं क्योंकि 11 अपरिल में और कितना टाइम है मुझे पता है दोस्तो जब से बीजमाई बैन हुआ तब से बीजमाई लवर्स बहुत ही परिशान है और उनकी जिंदगी एकदम उदास चल रही है तो आप मेरा दर्द नहीं समझ सकते मुझे पता है यार मैं भी बहुत परिशान हूँ क्योंकि मुझे भी इसका न्यू अपडेट चाहिए तो मैं भी बहुत बेसबरी से इसके अन्बैन होने का इंतजार कर रहा हूँ ताकि मैं भी इसका न्यू अपडेट खेल पाऊं और अब हम बात करते हैं दोस्तों हमारे अगले पॉइंट की तो जो हमारे बड़े गेमर से जो बड़े बीजिमाई प्लेयर से उन्हें ने जब बीजिमाई क्राफटन टीम मेंबर से बात की तो उसके बाद बीजिमाई क्राफटन टीम मेंबर्स ने उनको रिप्लाई दिया कि बीजिमाई मन्थ एंड तक अपने सभी के डुवाइस में देखने को मिल जाएगा और इसका साथी साथ बीजिमाई में न्यू मैप्स भी मिलने वाले और कुछ न्यू अपडेट्स भी देखने को मिलने वाले और यह अपडेट आप सभी को तीन सो से पांसो एंबी के आसपास देखने को मिल सकता है क्योंकि इसमें और भी बहुत सारे मैप्स एड किये गए है मैं आपको फिर से एक बार दिखाया देता हूं कि जो हमारे बड़े गेमर से उन्होंने क्या क्या कि बीजिमाई कब अइन बयान होगा और इसको लेकर क्या अपडेट आई है तो हाँ कुछ हुआ है लेकिन वह पता चल जाएगा आपको शायद इतनी बुरी बात नहीं है जो आप लोग समझ रहे हो इस तो देखा दोस्तों आपने यहां पे बड़े बड़े गेमर्स का क्या कहना है इन सभी की एक ही थिंकिंग है और सभी को पॉजिटिवली ऐसा वाला है आई होप दोस्तों बीजिमाई इस बार सचम वापिस आ जाए क्यूंकि बहुत से बीजिमाई लेवर से जो इसके बिना रह नहीं पा रहे है तो बीजिमाई से रिलेटर जब भी कोई न्यू अपडेट आईगी ने दोस्तों तो मैं आप सभी को वीडियो बना कर ब आपस एड़ किये गए हैं तो मिलते हैं दोस्तों एक और ने वीडियो में कुछ और ने जनकारी के साथ तब तक के लिए टाटा बुडबाय टेक केर और हाँ दोस्तों चैनल को सब्स्राइब कर लेना ताकि इस से रिलेटर जब भी कोई अपडेट आएगी तो सबसे पहले में वीडियो बनाकर पोस्ट कर दूँगा